हेलो एवरीवन, स्टार्ट करते हैं सर्कल में बेस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्वेश्चन का स्टेटमेंट है, prove that the intercept of tangent between two parallel tangent of a circle subtend a right angle at the centre of circle. मतलब क्या है इसका कि प्रूव करना आपको intercept of tangent between two parallel tangent, दो पैरेलल टेंजेंट के बीच में जहाँ पे टेंजेंट इंटरसेक्ट कर रहा है उन दोनों टेंजेंट को, वो टेंजेंट हमारे जो सेंटर पे कितना एंगल बनाएगा, राइट एंगल बनाएगा, मतलब नब्बे डिग्री का एंगल बनाएगा। ठीक है, देखो डायग्राम इसका बनाते हैं। तो ये मान लीजिए हमारे पास हो गया सर्कल, ठीक है, और ये हमारे पास दो पैरेलल टेंजेंट बना देते हैं, ये और ये। ठीक है, ये हमारे पास दो पैरेलल टेंजेंट हो गए। इसको नेम दे देते हैं, जैसे मान लो एक्स वाई और इसको एक्स डैश और वाई डैश। ठीक है, अब एक टेंजेंट है, मान लो ये है, हो गया एक्स। ठीक है, वो टेंजेंट सपोज करो ये है, ये है जो कि इंटरसेप्ट कर रहा है दोनों पैरेलल टेंजेंट को, मान लो पी और क्यू पे। ठीक है, तो ये बोल रहा है कि ये सेंटर पे एंगल बनाएगा कितना, 90 डिग्री, मतलब ये एंगल, ये एंगल हमें अगर सेंटर ओ है तो एंगल पी ओ क्यू ये हमें प्रूफ करना है कितना, 90 डिग्री। ठीक है जी, तो देखो सबसे पहले इसको भी लेट कर लेते हैं, दोनों जो पैरेलल टेंजेंट है वो कहाँ कहाँ से बने हैं। मान लो ये आर और एस से हैं, ये आपके पास आर हो गया पॉइंट और एस हो गया। ठीक है, तो देखो इसमें गिवन क्या क्या है, गिवन है हमारे पास X Y and X dash Y dash are two parallel tangents at point R and S. ठीक है, उसके बाद P Q is a tangent, इसको मान लेते हैं P Q R S T मान लेते हैं। P Q is a tangent at point T intersect X Y and X dash Y dash at P and Q. ठीक है, अब हमें यहाँ पे प्रूव करना है, टू प्रूव करना है कि angle P O Q is equal to 90 degree right angle. ठीक है जी, तो अब इसमें प्रूव करने से पहले कंस्ट्रक्शन में इसको हम ज्वाइन कर लेते हैं, इसकी जरूरत पड़ेगी। ठीक है, तो कंस्ट्रक्शन में join point O to T, ठीक है। अब इसे स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पे भाई सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे ना, ये देखो ये आपके पास डायमीटर है, आर ओ एस हमारे पास एक डायमीटर होगा क्योंकि पैरेलल टेंजेंट है ना, वो डायमीटर के एंड पे ही बनते हैं, ठीक है। तो अब इसको हम लोग ना एंगल वन, इसको, इसको एंगल टू, इसको एंगल थ्री और इसको एंगल फोर लेट कर लेते हैं, ठीक है। और पहले इन दो ट्रायंगल को कंसिडर करते हैं। इन दोनों ट्रायंगल को हम लोग क्या करेंगे, कॉन्ग्रुएंस प्रूफ कर लेंगे। तो in triangle P T O and triangle P R O, देखो in triangle P T O and triangle P R O, भाई पी टी बराबर पी आर, पी टी बराबर होगा पी आर के, क्यों? क्योंकि एक्सटर्नल पॉइंट से पेयर ऑफ टेंजेंट इक्वल होता है। और length of pair of tangent from external point are equal, ठीक है। उसके बाद, आर एस बराबर टी ओ होगा, आर ओ बराबर होगा टी ओ बराबर होगा टी ओ, क्योंकि रेडियस ऑफ सेम सर्कल, ठीक है जी। उसके बाद ओ पी बराबर ओ पी, क्योंकि common, O P is equal to O P common, ठीक है। तो by side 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 criteria triangle P T O congruent हो जाएगा ट्रायंगल पी आर ओ के, P T O P R O के कॉन्ग्रुएंट्स हो गए, ठीक है। तो by C P C T angle one बराबर हो गया एंगल टू, तो by C P C T angle one बराबर हो गया एंगल टू, ठीक है। सिमिलरली भाई एंगल थ्री बराबर एंगल फोर हो जाएगा, सेम सिचुएशन है यहाँ पे, एंगल थ्री बराबर एंगल फोर हो जाएगा, ठीक है। अब इन चारों एंगल का सम 180 डिग्री होगा क्योंकि P O R O S एक डायमीटर है। भाई एंगल वन प्लस का angle two plus angle three plus angle four is equal to 180 degree होगा, लीनियर पेयर के अकॉर्डिंग, लीनियर पेयर्स, ठीक है। अब देखो आपको आंसर में लाना है ये, मतलब टू और थ्री आपको आंसर में लेके आना है, तो हम वन बराबर टू क्या, तो वन की जगह पे हम टू लिख देंगे और फोर की जगह पे भी एंगल थ्री लिख देंगे, फोर बराबर थ्री के, यहाँ पे एंगल टू है, यहाँ पे एंगल थ्री है, इज इक्वल टू 180, ठीक है। अभी आ जाएगा two times of angle two plus two times of angle three is equal to 180। अब टू कॉमन लेंगे तो आएगा angle two plus angle three is equal to वन एटी, ठीक है। अब angle two plus angle three मिला के बन गया P O Q, angle P O Q, और ये वन एट्टी बाई टू हो गया नाइन्टी, ठीक है ना। तो ये हमारा प्रूफ हो गया, ठीक है जी, हैंड्स प्रूफ्ड।